तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है why we demand a commodity. तो हम किसी कमोडिटी को इसलिए डिमांड करते हैं क्योंकि इस कमोडिटी में हमारी इच्छाओं को संतुष्ट करने की क्षमता होती है, ठीक है ना। और जब किसी कमोडिटी में यूटिलिटी होती है तो हम इसीलिए उस कमोडिटी को डिमांड करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ही आपको मिलता है कि why we demand a commodity. तो demand of a commodity is because of its want satisfying power and want satisfying power of a commodity is called utility, ठीक है। अच्छा मैम, ठीक है। तो आगे बात करते हैं। अब तो ये बात समझ में आ गई कि डिमांड अगर कोई किसी भी वस्तु में, किसी भी कमोडिटी में अगर यूटिलिटी नहीं होएगी तो हम उस कमोडिटी की डिमांड नहीं करने वाले, ठीक है ना यार। जैसे फॉर एग्जाम्पल यार ये बताओ, ये पेन की आपके लिए डिमांड है? नहीं है, क्योंकि ये कमोडिटी आपकी इच्छाओं को संतुष्ट नहीं कर रही है ना। इसके लिए इसका मतलब ये है कि आपके लिए इस कमोडिटी की यूटिलिटी नहीं है। बट ऑफकोर्स मैंने तो उसको परचेज किया यार, तो इसका मतलब है इस कमोडिटी में मेरी इच्छाओं को संतुष्ट करने की क्षमता है। तो यानी कि आप जिन कमोडिटीज़ की डिमांड कर रहे हो वो आपके लिए यूटिलिटी कंटेन करके रखी होंगी, और मैं अगर इस कमोडिटी को डिमांड कर रही हूँ तो इसका मतलब है मेरे लिए इस कमोडिटी में यूटिलिटी होएगी, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं, एक बड़ा घिसा पिटा क्वेश्चन आता है, what is the meaning of demand. Demand क्या होती है? तो अगर मैं बात करूँ डिमांड की, तो in general language, in general language demand का मतलब होता है विश, डिजायर, है ना। तो बस हम इसी को डिमांड बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने सोचा ओ काश मेरे पास डिफेंडर हो, तो ये क्या है, मेरी डिजायर है, मेरी इच्छा है। तो इन जनरल लैंग्वेज इकोनॉमिक्स के से हटके इन जनरल लैंग्वेज हम डिमांड को ही क्या बोलते हैं, डिजायर बोलते हैं। But of course in economics अगर मैं डिमांड की बात करूं तो सिर्फ और सिर्फ डिजायर को हम डिमांड नहीं कह सकते, सिर्फ और सिर्फ डिजायर को हम डिमांड नहीं कहते। इन इकोनॉमिक्स डिमांड का मतलब होता है विश, किसी चीज़ की इच्छा, और अगर मुझे किसी चीज़ की इच्छा हुई है तो उस कमोडिटी पे मेरे पास पैसे भी हो खर्च करने के लिए, यानी कि मेरे बैंक में पैसे भी होने चाहिए, यानी एबिलिटी टू पे, एंड साथ ही साथ होनी चाहिए मेरे पास विलिंगनेस टू पे। विलिंगनेस का मतलब है मैं उस कमोडिटी पे पैसा खर्च भी करना चाहूँ। समटाइम्स हम इच्छा तो बहुत करते हैं कि ये कमोडिटी मेरी विश है, ये मेरे पास होनी चाहिए, बट मेरे पास पैसे भी हैं लेकिन मैं उस कमोडिटी पे पैसे खर्च करना नहीं चाहती। फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, मान लो आईफोन 15 प्रो मैक्स कितने का आ रहा है यार, 169, 170 के चलो मान लेते हैं ना। आईफोन 15 प्रो मैक्स कितने का, 180 का है, ठीक है, 170 का है, चलो कुछ भी किसी की भाई हो, है ना। ओके, अब मुद्दा ये आता है कि यार, यार मैं कुछ चाहती हूँ यार कि मुझे ना आईफोन 15 प्रो मैक्स मिल जाए, तो मुझे गिफ्ट करो, मैं रख लूँगी यार। लेकिन बेटा मैं, मेरे पास पैसे भी हैं, मतलब इतने पैसे हैं मेरे पास कि मैं आईफोन 15 प्रो मैक्स खरीद सकती हूँ, बट मैं परचेज करूँगी नहीं क्योंकि मुझे वो खर्च करना ही नहीं है। विश है, इच्छा है, एबिलिटी टू पे भी है, मेरे अकाउंट में उतने पैसे भी हैं, बट विलिंगनेस टू पे नहीं है। इसका मतलब है इस कमोडिटी की मेरे लिए डिमांड नहीं है, फिलहाल मेरे लिए डिमांड नहीं है, ठीक है ना यार, ठीक है।
एक मान लो फॉर एग्जाम्पल मेरे को ना बड़ा शौक है कि मेरे पास ना मेरा अपना खुद का चार्टर्ड प्लेन हो, और मतलब मेरे को ऐसा है कि मैं चार्टर्ड प्लेन खरीदूंगी, बट मुझे पता नहीं कि कब मैं खरीदूंगी ना। मेरी इच्छा है, विश है, विलिंगनेस टू पे है, मतलब कि जिस दिन मेरे अकाउंट में सौ करोड़ आ गए मैं तुरंत खरीद लूंगी, लेकिन बेटा एबिलिटी टू पे नहीं है, मेरे अकाउंट में सौ करोड़ नहीं है। आई बात समझ में? तो इसका मतलब ये है कि विश है, विलिंगनेस है, पैसे आ गए तो खर्च कर मारूंगी, बट औकात नहीं है यार अभी, है ना, एबिलिटी टू पे नहीं है। आई बात समझ में? सौ करोड़ नहीं है यार मेरे पास, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे डिमांड नहीं है। मैं सोच तो रही हूँ, डिजायर तो है, बट डिमांड नहीं है, क्योंकि इकोनॉमिक्स में डिमांड का मतलब होता है wish plus ability to pay plus willingness to pay. अच्छा, मुझे क्वेश्चन सॉल्व कराने होते हैं बच्चों को लॉ में भी, इकोनॉमिक्स में भी, तो मुझे कैलकुलेटर चाहिए। तो इसकी इच्छा हुई, मुझे डिजायर हुई, नीड हुई, साढ़े तीन सौ का है यार ये, तो साढ़े तीन सौ रुपये मेरी पॉकेट में भी थे और मैंने इस पर साढ़े तीन सौ रुपये खर्च करना जरूरी समझा। तो यानी विश भी थी, एबिलिटी टू पे भी थी और विलिंगनेस टू पे भी थी। तो इसका मतलब इस कमोडिटी क्या है, डिमांड है। I hope आपको क्लियर होगा डिमांड क्या है ना। तो इन इकोनॉमिक्स इफेक्टिव डिमांड का मतलब होता है wish plus ability to pay plus willingness to pay. बोल भाई, इतनी कहीं समझ में आती है नाउ? अच्छा ma'am, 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 हाँ ma'am, क्या हम डिमांड को यूटिलिटी बोल सकते हैं? हाँ, क्या हम डिमांड को यूटिलिटी बोल सकते हैं? नहीं, डिमांड को यूटिलिटी कैसे बोल सकते हो? यूटिलिटी सिर्फ एक छोटा सा फैक्टर है जिसकी वजह से हम चीज़ों की डिमांड करते हैं, ठीक है ना। तो ma'am अच्छा ये बताओ कि यार कुछ, कुछ टर्म हम लोग इकोनॉमिक्स में यूज करते हैं, क्या वो टर्म्स का मतलब क्या होता है? जैसे बेटा कौन कौन सा टर्म, जैसे ma'am यूटिलिटी का मतलब क्या होता है? Ma'am क्या यूटिलिटी और सेटिस्फेक्शन इक्वल होते हैं और इसी वजह से हम किसी कमोडिटी को डिमांड करते हैं? आपने कहा why we demand a commodity, तो मैंने आपसे कहा if a commodity contains a utility, इस वजह से हम इसको परचेज करेंगे, है ना। तो ma'am एक बात बताओ, यानी कि अगर ये कमोडिटी मुझे सेटिस्फाई करेगी तभी तो हम इसको परचेज करेंगे, और सेटिस्फैक्शन को बोलते हैं हम लोग यूटिलिटी, तो क्या ma'am यूटिलिटी और सेटिस्फैक्शन इक्वल है? आओ आपका ये भ्रम तोड़ दूं। इन जनरल लोग समझते हैं, मैंने आपसे कहा why we demand a commodity, मैंने कहा मैं क्यों डिमांड कर रही हूँ कमोडिटी को, इस कैलकुलेटर को, तो आपने कहा कि ma'am it's contain a utility, ये आपकी इच्छाओं को संतुष्ट कर रहा है, संतुष्ट कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, आपने इसलिए इस कमोडिटी को परचेज किया। तो मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप मुझसे पूछ रहे हो कि ma'am क्या यूटिलिटी और सेटिस्फैक्शन दोनों एक ही चीज होते हैं? सुनिए ध्यान से, यूटिलिटी का मतलब होता है पावर ऑफ अ कमोडिटी, तो है ना सेटिस्फैक्शन, तो यूटिलिटी सेटिस्फैक्शन एक ही तो हुआ।
सुनो, मैंने जब कैलकुलेटर परचेज किया तो मैं इस कैलकुलेटर को परचेज करने से पहले कुछ तो सोच रही होंगी कि मुझे ये इतना सेटिस्फेक्शन देगा। तो यूटिलिटी का मतलब होता है what we expect from the commodity, what we expect, and satisfaction मतलब what we get, ठीक है ना। तो ऑफकोर्स बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि utility is equals to satisfaction, but of course utility और सेटिस्फेक्शन दोनों अलग-अलग चीज़ होंगे, ये एक चीज़ नहीं होंगे ना। यूटिलिटी का मतलब होएगा what we expect, कि एक कमोडिटी को कंज्यूम करने से पहले जब मैंने इस कमोडिटी को देखा तो मैंने सोचा कि ये कमोडिटी मुझे इसके इस पर्टिकुलर अमाउंट के बराबर का सेटिस्फेक्शन देगी, तो what we expect and what we get, actual में मुझे क्या प्राप्त हुआ, तो जो मुझे प्राप्त हुआ, जो मुझे महसूस हुआ, वो मेरा सेटिस्फेक्शन है, एंड what we expect ये क्या है, यूटिलिटी। आई कहानी समझ में? तो दोनों चीज़ों का मतलब अलग-अलग होगा। हाँ, यूटिलिटी बिल्कुल बराबर, जब हम इक्विलिब्रियम पे तो बराबर हो सकते हैं, बट समटाइम्स जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने जब लखनऊ में पहली पहली बार आई तो मैंने पहली पहली बार पिज़्ज़ा खाने गई, उसके पहले मैंने कोई पिज़्ज़ा नहीं खाया था क्योंकि हमारे यहाँ बाराबंकी में पिज़्ज़ा हट या डोमिनोज नहीं हुआ करते थे, तो मैंने कभी पिज़्ज़ा खाया नहीं था बारहवीं के पहले, है ना। तो मैं पहली पहली बार तो बड़ा मतलब ना जब मैं जाती थी अपने फ्रेंड्स के बीच में तो होते आया मैं पिज़्ज़ा खा के आया हूँ यार, आज मैं जा रहा हूँ फैमिली के साथ पिज़्ज़ा खाने जा रहा हूँ, तो क्या चीज़ है यार पिज़्ज़ा यार, है ना। तो मैं भी गई और मैं भी डोमिनोज में गई और मैंने कहा कि भैया एक पिज़्ज़ा दे दो, तो सौ रुपये का पिज़्ज़ा था और सौ रुपये का, मैंने कहा अरे क्या बढ़िया चीज़ लग रही है, बड़ा अच्छी चीज़, बच्चों को ये सब अच्छा लगता है ना, तो क्रंची और चीज़ी और क्रीमी। तो मैंने जैसे खाया, मैंने कहा आ, क्या बात है, कितना बढ़िया। मैंने एक्सपेक्ट सौ रुपये खर्च किया मैंने, तो मैंने सोचा कि सौ रुपये के बराबर का सेटिस्फेक्शन मिले, बट मैंने जब खाया उसको तो वाह यार कितना बढ़िया यार, अगर दो सौ रुपये का होता तब भी मैं परचेज कर लेती। What we get satisfaction, what we expect hundred rupees, what we get two hundred rupees. आई बात समझ में, कहानी समझ में आ गई? यस। अच्छा, अब एक शब्द होता है तो यूटिलिटी समझ में आ गया क्या होता है, what we expect, satisfaction what we get. Now what is the meaning of want या डिजायर? डिजायर क्या होती है? डिजायर का मतलब विश, है ना। डिजायर का मतलब विश, एक डिमांड का, इफेक्टिव डिमांड का एक छोटा सा पार्ट, इसको हम लोग बोलते हैं डिजायर। एक्चुअली मैं इनका मतलब इसलिए समझा रही हूँ कि कभी-कभी आपके एग्जाम में इनका एक्चुअल मीनिंग पूछ लेते हैं और बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं और इनका एक्चुअल मीनिंग नहीं बता पाते हैं। आई बात समझ में? इसीलिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है और मैं इसीलिए आप लोगों को ये चीज़ बता रही हूँ, ठीक है। तो डिजायर का मतलब क्या होता है? Desire is more than a wish, मतलब है तो विश ही, बट कहते हैं कुछ मतलब थोड़ा ज़्यादा होता है। विश का मतलब कोई एक फैक्टर और डिजायर का मतलब थोड़ा सा उससे ज़्यादा, है ना। हाँ क्या बेटा, अच्छा आओ देखते हैं। तो वांट क्या है? When a wish is supported by ability to pay is called want. ओ, मतलब जो डिजायर है वो हमारी इच्छा है, और जब इच्छा को एबिलिटी सपोर्ट कर दे तो ये वांट बन जाती है। सोचो, किसी ने सोचा था कि डिजायर और वांट में अंतर है? हम लोग तो आम लैंग्वेज में तो दोनों को एक ही जगह यूज कर लेते हैं, विश वांट इच्छा सब एक जगह यूज कर लेते हैं, बट डिजायर का मतलब विश इच्छा से खाली, और वांट का मतलब जब हमारी इच्छा को एबिलिटी सपोर्ट कर दे तो ये क्या बन जाएगी हमारे लिए, वांट बन जाएगी। आई कहानी समझ में? तो ध्यान रखिएगा इस बात को। जब हमारी इच्छा, जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास इस कैलकुलेटर को परचेज करने का मेरा मन कर रहा, मेरे पास इत-, मेरा मन कर रहा, मेरी वांट है कि मैं इसका, मेरी डिज़ायर है कि मैं इस कैलकुलेटर को परचेज करूँ और मेरे पास पैसे नहीं है, तो ये मेरी डिज़ायर ही बन के रह गई ना। बट मेरे पास पैसे भी आ गए तो ये वांट बन गई। आई बात समझ में? पैसे आ गए तो ये वांट बन गई यार, ठीक है। और अगर इस पे पैसे खर्च कर दिए तो डिमांड बन गई यार ये, ठीक है, बढ़िया। तो डिमांड का मतलब ये देखो, मतलब किसी चीज़ की इच्छा, डिज़ायर का होना, डिज़ायर का होना और उस डिज़ायर में, मतलब यहाँ पे विश की जगह मैं वांट लिख सकती हूँ, वांट लिख सकती हूँ, वांट भी सही रहेगा, क्यों? विश की जगह वांट लिख दूँ तो वांट हो गई। अगर मैं विश ना छोड़ो, वांट हटाओ, विश ही लिख दूँ, विश, विश के साथ आई एबिलिटी, विश के साथ आई एबिलिटी और इसके साथ आई विलिंगनेस, तो फाइनली क्या बनी है? इफेक्टिव डिमांड, ठीक है ना, इफेक्टिव डिमांड, ठीक है। आ जाओ। अच्छा, अब आपको एक बात बता दूँ, डिमांड का जो कॉन्सेप्ट है वो दो फैक्टर से मिलके बनता है। दो फैक्टर्स, जब तक ये में से एक भी फैक्टर मिसिंग होएगा तो वो चीज़ डिमांड नहीं बनेगी। तो डिमांड क्या है? कहते हैं demand is always express by two things, यानी कि जब भी हमें डिमांड किसी चीज़ की, किसी कमोडिटी की डिमांड करनी है या हमें देखना है कि इस कमोडिटी की डिमांड है या नहीं है, तो हमेशा डिमांड में दो फैक्टर्स होंगे जो उस पर्टिकुलर चीज़ को सपोर्ट कर रहे होंगे। तो demand is always express by two things, price and time. आई बात समझ में? प्राइस और टाइम, इन दोनों का बहुत रोल है। और डिमांड सेंटेंस क्या होता है, हमेशा इन दो फैक्टर्स पर डिपेंडेंट होता है। बेसिकली ये क्या है, पिलर है। बेसिकली ये क्या है, पिलर है। यानी कि अगर मैं बात करूँ डिमांड की, तो डिमांड की अगर मैं बात करूँ तो डिमांड के दो पिलर है, ये पिलर है, एक है प्राइस और दूसरा है टाइम। अगर इन दोनों में से एक भी फैक्टर मिसिंग हुआ तो डिमांड का कॉन्सेप्ट बनेगा नहीं। आई बात समझ में? तो demand is always dependent upon the price and time, ठीक है ना। तो demand is always express by two things, price and time. अच्छा, मुझे एक बात बताओ, चलो मैंने लिखा, बताओ कि क्या ये एक डिमांड सेंटेंस है? 1000 units of umbrella is demanded during the rainy season, क्या ये डिमांड सेंटेंस है? Very nice. 1000 units of umbrella is demanded during the rainy season, क्या ये डिमांड सेंटेंस है? नहीं है। कितने लोग कहते नहीं है ये? <laughs> कितने लोग कहते हैं? तो बाकी लोग तो हाँ है ही कर रहे होंगे यार। क्या प्राइस है इसमें? मैंने अभी भी क्या किया था, डिमांड, किसी भी कमोडिटी के डिमांड हमेशा टू फैक्टर्स पे। मैंने कहा डिमांड का मतलब क्या होता है, विश प्लस एबिलिटी ना, और विलिंगनेस। तो एबिलिटी होना चाहिए। एबिलिटी का मतलब भाई किस उस कमोडिटी का कुछ ना कुछ प्राइस होएगा, उस प्राइस को पे करने के लिए हमारी क्षमता होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक ठेले वाला पूड़ी लगाता है, कितने लोग खाते होंगे? सौ लोग, डेढ़ सौ लोग, दो सौ लोग खाते होंगे? पर इतने लोग खाते होंगे ना, डेढ़ सौ दो सौ लोग। हाँ बिल्कुल। और क्या आप लोग खाते हो पूड़ी? कितने रुपए देते हो? पचास रुपये साठ रुपये प्लेट होती होगी। सही है यार। अच्छा, तो उस ठेले वाले के वहाँ पे लगभग लगभग आज जाके पूछना उस ठेले वाले से, फिर मैं मुझे बताना कि क्या हुआ है। ठेले वाले से पूछना, भैया एक दिन में कितने लोगों को पूड़ी खिला देते हो? हमें जो मेरी जो एक्सपेक्टेशन है वो ये है कि सौ से डेढ़ सौ लोगों को पूड़ी खिला देता होगा आराम से। सौ से डेढ़ सौ लोग, है ना बेटा? कुछ और ज़्यादा लोग, कम लोग? <laughs> अच्छा ठीक है, तो डेढ़ सौ लोग। हमारे वहाँ भंडारा होता है, तो लखनऊ में सबके वहाँ भंडारा होता है, अ, बड़े मंगल को, यही कोचिंग में पीपीसी में ही होता है, पीपीसी में ही होता है। तो बड़े मंगल को भंडारा होता है और हम पूड़ी और छोला खिलाते हैं। हर बार का हमारा सेट है कि हम पूड़ी और छोला खिलाएँगे यार। आप एक दिन में अगर मैं बात करूँ तो दो सौ लोग, चार सौ लोग, पाँच सौ लोग, मतलब डिपेंड कि किस तरीके से हम लोग कर रहे हैं उसको और मौसम कैसा है। पाँच सौ लोग, सात सौ लोग, आठ सौ लोग ऐसे खा जाते हैं। आई बात समझ में? तो प्रभु इच्छा कितने लोग आए। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं डिमांड की बात करूँ, समझ रहे हो, तो वही पूड़ी और छोला वो दिन खाया और पाँच सौ सात सौ लोगों ने, और वही पूड़ी और छोले का मैंने लगाया ठेला, मैंने लगाया ठेला और खाया सिर्फ और सिर्फ सौ या डेढ़ सौ लोगों ने। मुफ्त मिली तो पाँच सौ सात सौ लोगों ने खा लिया, और ठेला लगाया तीस रुपए चार्ज किया तो कितने लोगों ने खाया? सौ या डेढ़ सौ लोगों ने खाया। आई कहानी समझ में? तो इसका मतलब ये है जब तक किसी कमोडिटी का प्राइस ही नहीं होगा उस कमोडिटी की एक्चुअल डिमांड पता नहीं चलेगी। मुफ्त में मिलता है तो जिसको नहीं चाहिए होता वो भी तो पहुँच जाता है, और जब पैसे से मिलता है तो जिसको चाहिए होता है, जिसको नीड है वही परचेज करता। और need, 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 need ही का मतलब डिमांड होता है। आई बात समझ में? तो डिमांड की एक्चुअल मीनिंग जो इकोनॉमिक्स में अभी आगे चल के पढ़ोगे मैं आपको बताऊँगी, need is equals to demand. और जिसको कमोडिटी की नीड होएगी वो उसमें पैसा खर्च करेगा और उसको परचेज करेगा। आई बात समझ में? और जिसको नीड नहीं होएगी वो नहीं परचेज करेगा। मुफ्त मिलेगा, ये बताओ तुम्हारा कैलकुलेटर का यूज ही नहीं है, तुम्हारा कैलकुलेटर यूज नहीं, साइंस बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो तुम, आर्ट बैकग्राउंड के स्टूडेंट हो, कैलकुलेटर का यूज नहीं है, मुफ्त में मिल रहा है, लेने पहुँच जाओगे कि नहीं पहुंचोगे? पहुँच जाओगे यार। आई बात समझ में? तो मुफ्त में मिला तो पहुँच गए, और लेकिन अगर सौ रुपए पर कैलकुलेटर मिल रहा है परचेज करने जाओगे? नहीं जाओगे। नीड होएगी तो जाओगे। आई कहानी समझ में? तो मैं बस यही समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि एक डिमांड सेंटेंस तब तक कंप्लीट नहीं होएगा जब तक उस सेंटेंस में प्राइस ना हो as well as time. Time क्यों यार, टाइम क्यों? प्राइस तो समझ में आ गया, टाइम क्यों? सुनो ध्यान से, one thousand units of umbrella is demanded during the rainy season.
रेनी सीजन नहीं है अभी, अम्ब्रेला का प्राइस ना पचास रुपए, खरीदने जाओगे? अभी नहीं खरीदोगे, बट रेनी सीजन होएगा तो खरीदोगे। आई बात समझ में? जैकेट, जून का महीना चल रहा है, फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर है, जैकेट पे, जैकेट के प्राइस गिर गए, क्या जैकेट परचेज करोगे? अगले साल परचेज, अगले साल परचेज करोगे ना लायक? वो ब-, अलग बात है, वो अलग बात है यार, है ना, वो अलग बात है, बट टाइम का बहुत फर्क पड़ता है। आई बात समझ में? तो इस, हाँ ऑफ कोर्स, तो मैंने वही कहा कि टाइम और प्राइस दो बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आई कहानी समझ में? तो ध्यान रखिएगा, इन दो चीज़ों से ही बनती है हमारी डिमांड। बोल भाई, इतनी कहानी समझ में आती है?